चोरों ने मंदीर को फिर बनाया निशाना रानी थाना 17 अंतरगत ग्राम पंचैत देवली पाभुजी के काम देवली पाभुजी से टारिया जाने वाले जौले सर मंदीर को चोरों ने फिर निशाना बनाया हैं पुजारी ने बताया है कि मंदीर से उन्होंने भगवान की मूर्ती वादान पात्र ले उड़े हैं जिसकी सूसना उन्होंने ग्राम की सरपंच नायनला स्रकरा को दी वे मौके पर पहुंशे तता मौका मौहेना कर इसकी सूसना नडोल पुलिस तोगी को दी है आपको पता दी कि यहां से स्वरों ने एक बार फिर इसाना बना तविये मंदीर से मूर्ती वादान पात्र ले उड़े हैं कितने बज़े सोरी हुई थी और कब की कटना पूरी डिटल बताई चे बज़े साब चे बज़े यहां आया तो मैंने खोला यह मिंदिर के रोज पूजा पाट करने आता हूं तो यहां देखा तो अंदर पूरा दरवजा खुला था नहीं पेटी थी नहीं एक चोटी वगा पर पहुंचींगे फिलाल आए नहीं हो लोग बोले में हम लोग आ जाएंगे विलत साब की दर बाहर के सामान क्या-क्या सोरी हुआ है मनी से यहां तो सर एक तो अपना दान पिटी और एक संकर भुगान के उनके पार तो ची मूर्ती थी चोटी चांदी की वो इतले कि चले तो उनको वापस पकड़े नहीं गए नहीं पकड़े नहीं गए दो बार मिने एक बार उनको पहले भी चोटी में साब को बोला था तो आये तो मौके पे अपकी बार भी बोला जाए कि मौके पे